यहाँ हम देखेंगे कि how does a solar power photovoltaic power plant work, किस प्रकार से हमारा सोलर पावर प्लांट वर्क करता है। तो यहाँ देखिए आप सोलर पैनल्स हैं, यहाँ पर आपके ये सोलर पैनल पैनल लगे हुए हैं, ठीक है। सोलर पैनल हैं जो कि हमारे सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और ये इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका ग्रिड इन्वर्टर होता है। एक्चुअली क्या होता है कि जो हमारे सोलर पैनल्स होते हैं ये डीसी सप्लाई को, डीसी करंट को प्रोड्यूस करते हैं, जबकि हमें आवश्यकता होती है एसी की, तो हम इन्वर्टर का उपयोग करके हम उसे एसी में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये सोलर पैनल्स हैं, ये आपके सोलर पैनल हैं, ठीक है, जिसका काम होता है कि जो भी सनलाइट को एब्जॉर्ब करना और उसे इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करना। सोलर पैनल जो होते हैं ये छोटे छोटे सोलर सेल से या फोटोवोल्टिक सेल से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। ये सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और उसे डीसी करंट में कन्वर्ट कर देते हैं, इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है, इसका फंक्शन। फिर हम पावर जो इन्वर्टर होता है ये एसी को डीसी में सॉरी डीसी को एसी में कन्वर्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये कंट्रोलर होता है जो कि हमारे ग्रिड इन्वर्टर को कंट्रोल करने का काम करता है कि कितना हमें किस प्रकार से <clears throat> डीसी को एसी में कन्वर्ट किया जाना है, कुछ इस प्रकार से ये कंट्रोलर के रूप में काम करता है, ठीक है। यहाँ पर आप जो होती है ये बैटरी होती है, यहाँ आप देखेंगे तो ये क्या होती है, बैटरी होती है, ठीक है, जिसका काम होता है कि जो भी यहाँ पर डीसी होती है उसको स्टोर करना। क्या होता है कि जब हमें कभी इमरजेंसी के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करने की आवश्यकता होती है तो हम उस डीसी को स्टोर भी कर सकते हैं, बैटरी को चार्ज करके बैटरी में स्टोर कर लेते हैं। फिर उसे जब भी आवश्यकता होती है तो उसका हम उपयोग इन फ्यूचर उसका यूज कर लेते हैं जब भी हमें उसकी आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से हम डीसी को यहाँ पर स्टोर कर लेते हैं। यहाँ पर ट्रांसफार्मर लगा होता है। ट्रांसफार्मर क्या होता है, ट्रांसफार्मर काम होता है, यहाँ पर स्टेप अप टाइप का ट्रांसफार्मर होता है जो कि हमारे इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ये स्टेप अप कर देता है, ठीक है। यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को स्टेप अप कर देता है, मतलब ये <clears throat> वोल्टेज के मान को बढ़ा देता है, ठीक है। इस प्रकार से कम वोल्टेज के मान को अधिक वोल्टेज में कन्वर्ट कर देता है और फिर उसके बाद में हम एक्सटर्नल पावर ग्रिड को देकर हम मतलब जो भी हमारी सप्लाई होती है, इलेक्ट्रिसिटी होती है, उसको हम दूर तक ट्रांसमिट कर देते हैं। तो कुछ इस प्रकार से ये इनके फंक्शंस होते हैं अलग अलग, ठीक है। जब सूर्य की किरणें सिलिकॉन सेल के संपर्क में आती हैं तो इलेक्ट्रॉन का मतलब मूवमेंट शुरू हो जाता है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाती है। कुछ इस प्रकार से इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर प्रोड्यूस होती है। तो इनके अलग अलग फंक्शन है। यहाँ पर सोलर एनर्जी, हमारा सोलर पैनल उसको रिसीव किया, उसके बाद उसको डीसी एनर्जी में कन्वर्ट किया, डीसी इलेक्ट्रिक करंट में कन्वर्ट किया। फिर उसके बाद हमारे जो यहाँ पर इन्वर्टर लगे हुए होते हैं, इन्वर्टर का काम होता है कि वो डीसी को एसी में कन्वर्ट करना। हमारा ट्रांसफार्मर होता है एसी को स्टेप अप करना, अधिक वोल्टेज में कन्वर्ट करना। जो यहाँ पर बैटरी लगी होती है, बैटरी चार्जिंग इसके माध्यम से बैटरी को चार्ज किया जाता है, मतलब यहाँ पर डीसी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर किया जाता है। कंट्रोलर होता है जो हमारे ऑन ग्रिड इन्वर्टर को कंट्रोल करने का काम करता है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से इसका वर्किंग है, जो हमारे सोलर सेल होता है इसकी ये वर्किंग है। इसके बाद में हम देखेंगे advantages and disadvantages of solar power plants, ठीक है। तो इसका एडवांटेज क्या है, सबसे पहले हम एडवांटेजेस देख लेते हैं, फिर इसके बाद में हम इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, देखिए हम एडवांटेज के बारे में सबसे पहले यहाँ पर डिस्कस करेंगे। PV panel provide clean green clean green energy. जो हमारे पीवी पैनल्स होते हैं, फोटोवोल्टेइक पैनल्स होते हैं, ये क्लीन और ग्रीन एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, इसलिए मतलब स्वच्छ और ग्रीन एनर्जी हमें प्रोवाइड करते हैं। सेकंड देखेंगे, solar energy is is energy supplied by nature, it is thus free and abundant, ठीक है। तो जो हमारी सोलर एनर्जी होती है ये नेचर के द्वारा सप्लाई की जा रही है, ये बिल्कुल पूरी तरह से फ्री होती है, ठीक है। इसमें किसी प्रकार से हमें कॉस्ट नहीं आता है। फिर इसके बाद देखेंगे third, solar energy can be made available almost anywhere there is sunlight, ठीक है। जो भी सोलर एनर्जी है वो सभी जगह अवेलेबल है, सभी जगह जहाँ पर भी सनलाइट अवेलेबल है वहाँ पर हम सोलर एनर्जी का उपयोग कर सकते हैं। Solar energy, solar panel cost is currently on a fast reducing track and in expected to continue reducing for the next year. जो हमारे सोलर पैनल्स की जो कॉस्ट है वो करेंटली धीरे धीरे बहुत तेज़ी से मतलब रफ्तार के साथ में उसका कॉस्ट रिड्यूस हो रहा है। आने वाले सालों में भी इसका जो कॉस्ट है वो काफ़ी कम हो जाएगा और इसका उपयोग भी ज़्यादा हम कर पाएंगे। फिर इसके बाद operating and maintenance cost for photovoltaic panel are considered to be low. जो भी इसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट है और मेंटेनेंस कॉस्ट होती है ये काफ़ी लो होती है सोलर पावर प्लांट की, ठीक है, solar solar photovoltaic power plant की। फिर photovoltaic panels have no mechanically moving part except in cases of sun tracking mechanical basis. इसमें किसी प्रकार का मूविंग पार्ट नहीं होता है, जिस कारण से इसमें की मैकेनिक मतलब मेंटेनेंस कॉस्ट भी काफ़ी कम आता है, ठीक है। यदि हम बात करें तो इसमें यदि सन ट्रैकिंग मैकेनिकल जो बेसिस होता है इसको छोड़कर यदि देखें तो इसमें कोई भी घूमने वाला पार्ट नहीं होता है, ठीक है। Photovoltaic panel are totally silent producing no noise at all, ठीक है। ये फोटोवोल्टेइक जो पैनल होते हैं ये पूरी तरह साइलेंटली वर्क करते हैं, इसमें किसी प्रकार का नॉइस प्रोड्यूस नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद देखेंगे Residential solar panel are easily to install on roof top और on the ground without any interfaces to residential life style ठीक है तो जो सोलर पैनल्स होते हैं, आप इनको कहीं पर भी इंस्टॉल कर सकते हैं, चाहे रूफ टॉप में या ग्राउंड में या कहीं पर भी इसको आप इंस्टॉल करके इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं। तो ये सारे इसके एडवांटेजेस थे। हम अब इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है तो इसके क्या क्या डिसएडवांटेज हैं? As in all renewable energy sources solar energy has intermittency issue not shining at night but also during day time there may be cloudy और रेनी वेदर। तो इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेजेस ये है कि जो हमारा solar energy solar power plants होते हैं, वो यदि रैनी मौसम हो या नाइट में हो या क्लाउडी मौसम हो तो उस कंडीशन में हम सोलर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी में मतलब सोलर एनर्जी का उपयोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है? क्योंकि उस समय सन प्रेजेंट नहीं होता है मतलब सन लाइट नहीं होती है तो हम उसे इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है? इसके बाद में हम देखेंगे solar energy panel required additional equipment inverter to convert DC to AC in order to be used on the power network. तो जो सोलर एनर्जी या सोलर पैनल या सोलर पावर प्लांट जो होते हैं, वहाँ पर हमें एक्स्ट्रा जो इक्विपमेंट्स की आवश्यकता होती है, जैसे इन्वर्टर की आवश्यकता होती है, जिसको जो कि डीसी को एसी में कन्वर्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है तो ये भी एक इसका डिसएडवांटेज है। For a continuous supply of electricity, electric power, especially for on grid connection, photovoltaic panel requires not only inverter but also storage batteries. ठीक है, तो इसमें हमें जो हमारे सोलर पावर प्लांट्स होते हैं यहाँ पर इन्वर्टर के साथ में हमें स्टोरेज बैटरी की भी आवश्यकता होती है, तो ये भी एक इसका ड्रॉबैक है, इसका एक डिसएडवांटेजेस है। In case of land mounted photovoltaic panel installation they requires relatively large area for development. ठीक है, ये अधिक स्थान भी घेरते हैं, आप इसका एक डिसएडवांटेज मान सकते हैं। Solar panels efficiency levels are relatively low between 14 to 25% compare to the efficiency levels of other renewable energy system. जो सोलर पावर प्लांट्स होते हैं, सोलर एनर्जी सिस्टम्स होते हैं, यहाँ इसकी इफिशियंसी भी काफ़ी कम होती है, चौदह से पच्चीस परसेंट दूसरे रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की अपेक्षा इसकी इफिशियंसी काफ़ी कम होती है। Photovoltaic panel are fragile and can be damaged relatively easily. ठीक है, तो ये जो हमारे जो पैनल्स होते हैं ये कई बार डैमेज हो जाते हैं, ठीक है, जिससे एक्स्ट्रा कॉस्ट कॉस्ट आता है, तो ये भी एक इसका डिसएडवांटेजेस है। Installation cost of solar power plants is very high, इसकी इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी काफ़ी अधिक होती है। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू.